सलाम मेरे अजीज़ listeners, welcome back to your own channel Self Belief which is specially made for novel lovers. हमारा आज का नॉवल मेरी मोस्ट फेवरेट नॉवेल्स कलेक्शन में से एक नॉवल है जो कि आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। नॉवल का नाम है Purab Pachim और ये तहरीर है Nazia Razzaq की। So let's start it. तेज़ धूप में बादलों का छप दिखलाना, मौसम में ऐसी रवानी पहले तो कभी न थी। आज ऐसा क्या हुआ कि बादल बिन बुलाए ही रहमत बरसाने आ गए? क्योंकि आज ही वो आपा जी और बड़ी मामी से नज़र बचाकर अपनी बचपन की सखी गुलशन से मिलने और उसे अपनी गुलाबी कमीज पे स्याह फूल काढ़ने को देने आई थी कि गुलशन की माँ ने मीना आ गया का हूटर बजाते ही चारपाइयाँ बरामदों में घसीटना शुरू कर दी। बदमज़ा सा शरबत जन्नत के हलक में सहम कर फंस गया। मैं ते गई। वो सर पे हाथ मारकर बाहर को दौड़ी तो गुलशन चीखी, जन्नत बच के, तुफैल भट्टी का कुत्ता। वो सरपट दहलीज पार कर गई। मार्च की इब्तदाई तारीखें चल रही थीं। मौसम किसी शोख हसीना के लबादे जैसा घड़ी घड़ी रंग बदल रहा था। वो कई महीनों बाद इस जानिब आया था। वजह इकलौती फुफ्फी साहिब जान से मुलाकात थी, जो फालिज के बाइस गांव के दूसरे सिरे पर वाक़ उस पथरीली हवेली में जाने से माजूर थी, जहां उनका बचपन और जवानी का बेशतर हिस्सा गुजरा। वो महीनों इधर का रुख ना करता, यहाँ तक कि साहिब जान उसे देखने को तरस जाती। हर आते जाते को संदेशे देने लगती, मगर वो इन गलियों से बागी था। वैसे भी इन गलियों में मौत पहरे पर बैठी ऊँगती रहती, हर आहट पे चौकन्ना होके झपटती थी। वो अपनी राइफल को कंधे पर एजाज की तरह टांगे, बालों में हाथ चलाता तेज तेज कदमों से आगे बढ़ रहा था। सिखों के वक्त से कायम ये गांव अभी तक रामपुर के नाम से जाना जाता। ऊंचे दालानों और मेहराबों वाली पुख्ता हवेलियां, ऊंचे मकानात, चौराहों में जगह जगह बुद्धा की मूर्तियों के लिए बने सिंहासन, हर नगर पर दीवारों में बनाए गए मेहराबी खाने और उनके अंदर बड़े बोसीदा संगी दिए। गांव के सिरे पर बना चौपाल और कब्रिस्तान को जाते रास्ते पर मौजूद वो बरगद जो सदियों से यूं ही चुपचाप दम साधे खड़ा हर फानी शख्स को कंधों पर रुखसत होते देखता। वो रुक के आसमान तकने लगा जहां बादल बरसने को तैयार खड़ा था। वो चौकन्ना हुआ। गली में बेहंगम कदमों की ताल पैदा हुई। वो अपनी राइफल को कंधे से उतार कर सीधे रुख करते हुए दबे पांव गली में घुसा। नीम तारीक गली सुनसान सी थी, बस पाजेब की हल्की सी छन छन।
उसने घोड़ा चढ़ाया, उंगली ट्रिगर पर मुतवाज़न की, नाल से चिमटी आंख को स्याह चादर का पल्लू नजर आया। वो सीधा हुआ, बादल जोर से गरजा। स्याह चादर अब पूरी रफ्तार से उसकी जानिब बढ़ी तो क्या वो लड़की है? हाँ, वो लड़की ही थी जो भागती हुई उसकी तरफ आ रही थी। वो उसकी जानिब आई और पाजेब की छन छन करते हुए आगे गुजर गई और इस अफरा तफरी पर हैरान होता मुड़ के देखने लगा। वो वो लड़की पक्की हवेली की बैरूनी दीवारों में बने खाली हिस्सों में एक की तरफ मुड़ गई तो वो सीधा हुआ और तुफैल भट्टी का कुत्ता पूरे रामपुर की तेजी लिए उसके जानिब बढ़ रहा था। वो लम्हा ज़ाया किए बिना मुड़ा और भागने लगा। बादलों ने शाबाशी देने के लिए दरियाओं सा पानी बहाना शुरू कर दिया। वो गिरता पड़ता पक्की हवेली की बैरूनी दीवार में बने खाली हिस्से में जा छुपा। कुत्ता सीधी गली में दीवानों सा भौंकता भागता रहा। वो घुटनों के बल झुका, सांस दुरुस्त की, उठा तो नजर सामने खड़ी स्याह चादर में लिपटी कीना तोज नजरों से घूरती लड़की पे पड़ी। एवें खामखा का डर, भट्टी का कुत्ता बस गरजता है बरसता नहीं। खुश्क होंठों पर जबान फेरता वो अपनी अरिया हुई मर्दानगी पर लफ्जों की चादर बिछाने लगा। वो तंजन मुस्कुराई। घबरा मत, मेरे अलावा किसी ने नहीं देखा। वैसे इस राइफल से रंग बिरंगा पानी निकलता होगा ना, मेरे भतीजे के पास भी है ये खिलौना।
वो राजहंस सी गर्दन उठाए मुड़ी। हवाओं ने अपनी रित को एड़ लगाई और हर रफ्तार को मात हुई। स्याह चादर सर से ढलक गई। कुछ पीतल सा चमका था, सोने सा सुनहरी। वो अपनी आस्तीन मोड़ता साकित हुआ जबकि वो मोहतात। रिफ़त ने अपनी हंसी में किसी नए सुर का इजाफा किया। वो तेज़ी से उस गार नुमा हिस्से से खुद को जुदा करती गई। उसकी पाजेब की छन छन में किसी दूर दराज की चरागाह में चारा काटती दरांती से सब्जे में लहर पैदा करती दोशीज़ा के रसीले लोक गाने जैसी अलिफ लैलवी दास्तान छुपी थी। रिफ़त ने किसी सामे की तरह अपनी समात उस दास्तान की तरफ मोड़ दी। मियाँ जी, मैं आज एक गल बता दूं, ये खानों का मूसा मरेगा मेरे हाथ से। कल फिर उसने चंदों को लोहे की जंजीरों से मारा है और मुझे कसम है आपकी पगड़ी की, वो मुझे कहीं मिल गया तो फिर खान ढूंढते ही रहेंगे उसे। मैंने उसकी नाक अपने हाथों से ना काटी ते कमी कहना। तारिक चौधरी की आवाज़ सारी हवेली के कोने में छानती फिर रही थी। वो आपा जी के कमरे में खड़े इस गज़ब से बोलता कि हवेली में मौजूद हर नफ्स उसकी आवाज़ के गज़ब को पहुंच जाता। खुली राहदारियों से परे कदरे अलग थलग सहन के हिस्से में जमे उस पीपल के नीचे झूले के गिर्द जमा सब लड़कियों ने उस आवाज़ और तकरीरी अंदाज को सुनते अजीब कड़वे से मुंह बना लिए। खुदा की मार उस मूसा के जिक्र से जाने कब जान छूटेगी हमारी समातों की। सबकी खामोशी के बरअक्स शीरी ने तलखी से तबसरा किया। जन्नत ने आहिस्ता होते झूले को पाँव के दबाव से ज़रा तेज़ किया और हाथ में पकड़ा भुट्टा खाने लगी। अप्रैल के दिनों में ठंडी हवाएं चलती थीं तो वो तो वो दोनों शाद रहती, या फिर दिनों लिखा होगा, यानी कि कई दिन शाद रहती। मुतमईन अपने आप में मगन, मगर जैसे ही लू चलना शुरू होती तो वो भी हर वक्त तभी रहती। आजकल उसकी खुशी के दिन चल रहे थे। पीपल की जाने किस शाख पर बैठी पत्तों में छुपी कोयल कूक रही थी। वो सर उठाकर देखने लगी। गुलहरियाँ पीपल से हवेली की मुंडेरों को फलांग रही थीं। लड़कियां जोशो खरोश से मूसा खान के लत्ते ले रही थीं। वो बदमज़ा होके उठ आई। वैसे भी उसकी हमजाद तो वहाँ थी ही नहीं। मेरा शेर पुत्र कितने घूम रहा है, हैं? मियाँ जी ने उसका नीला आंचल देखते ही अपनी बाहें वा की तो वो जूती घसीटती आपा जी के कमरे में आई। अब मियाँ जी से लिपट कर बैठी थी और मुमानियाँ बात बेबात कमरे के चक्कर काट रही थीं कि इधर उसके मुंह से कुछ निकला और उधर उनकी शामत आई। तारिक मूसा को भूले अपनी सुर्ख आंखें उस पर गाड़े बैठा था। उसने मियाँ जी से नज़र बचाकर उसको मुंह भी चढ़ाया, मगर वो वैसा ही मुतमईन बैठा रहा तो वो उकता कर उठ आई। अब आखिरी ठिकाना छत पर ही था। उसने अपनी किताब और पानी का बड़ा कटोरा लिया और छत पर आ गई। नीलमा कोने में पीपल के साए में बैठी रट्टे लगा रही थी। उसने कटोरा मुंडेर पर रखा और दुपट्टे से हाथ पूंछती बैरूनी बाड़ की जानिब आई। साथ वाले घर में झांक कर देखा, सारे घर में खामोशी छाई थी। अलबत्ता छत पर बैठा गुड्डू कैंची खेल रहा था। ये दुश्मनियां भी ना बचपन तन्हा कर देती हैं। वो सर झटक के नीलमा के पास चली आई। अभी उसे किताब खोले कुछ देर ही गुजरी थी कि मुंडेर पर गुड्डू का सर नजर आया। जन्नत बाजी, जन्नत बाजी, इधर आओ, एक गल करनी है। वो सुस्ती से उठी। क्या है? गजब हो गया जन्नत बाजी, रामपुर विच कयामत आने वाली है। मत ना मार, गल बता। उधर देखो। गुड्डू ने सर के इशारे से अपने घर से अगले घर की छत की जानिब इशारा किया। जन्नत ने लापरवाही से देखा। अरे ये तो वही है। हाँ हाँ हाँ, तुझे पता है उस दिन तुफैल भट्टी के कुत्ते ने इस गबरू की कैसी दौड़ लगवाई? तो अब्बा ऐसी बुज़दिली। वैसे ये है कौन?
साहब जान का क्या लगता है? वो आंखें सुकेड़ के मुंडेर पर कोहनियां जमाए स्याह लिबास में मलबूस उस शानदार से लड़के को देख रही थी। मूसा खान है, साहब जान का भतीजा, तेरा बड़ा पूछ रहा था। वो तो मैं ही उसका शदाई हूँ, और कोई होता ना तो इस बात पर तीन चार कत्ल तो हो ही चुके होते। ये ये है मूसा खान? उसने बेयकीनी से पूछा, आंखें भी फैलाई। हाँ ना जन्नत बाजी, तू कहाँ मिली उसे? जन्नत हंसने लगी। ये है मूसा जिसने हमारे शेरों को शिकार बुलाया हुआ है। अरे ये तो तुफैल के कुत्ते से डर के वो भागा कि मैनू भी शर्म आ गई। सारा पिंड जानता है कि मूसा अगर किसी से डरता है तो वो तुफैल दा कुत्ता ही है। तुसी बताओ इसे क्या कहूँ? तेरह साला गुड्डू झुंझुला के बोला, क्या कहता है? पहले पूछ रहा था कि ये तुम्हारे किस मामे की बेटी है। मैं बोला खाला सुरैया की है। खाला जी के फौत होने पर नाना जी इधर ही ले आए थे। फिर बोला नाम बता। मैं बोला जन्नत फातिमा। कहने लगा जन्नत फातिमा से कहना खान सा जरा शम। अब बोल उसे क्या कहूँ? तूने उसे क्या बोलना है? पहले तो मैं तुझे बोलती हूँ, ओ बेगैरत, शर्म नहीं आई बहन को दुश्मन का पैगाम ला के देते हुए? और उसे भी जाके कह दे कि उसने जो भी मुझे कहा उसका बदला मेरे भाई जल्द ही चुकाएंगे। हाँ, किसी की माँ बहन को गाली देते शर्म नहीं आती? साहब जान की छत पर ना होता तो अब तक कफन में लिपटा चरपाई पे पड़ा होता। वो जोश में इतना ऊंचा तो ज़रूर बोली कि वो बा आसानी सुन ले, और उसने सुन भी लिया। सर झटक के मुस्कुराया भी। गुड्डू ने शर्मिंदा सा होकर मूसा को देखा। नीलमा जल्दी से उठकर आई, फिर मूसा को देखते ही जर्द पड़ते रंग के साथ उसे नीचे ले जाने लगी। गुड्डू ने जबान बंद रखने की कसम खाई और उन दोनों ने किसी को ना बताने की। आटा पीसने वाली चक्की की मखसूस टक टक ने बरगद पर बैठे बगलों की कतार के साथ मिलकर एक साज तर्ब बजाया और वो दोनों एक दूसरे को शर बार साथ देखते हुए मुखालिफ सिमतों को चल दिए। ओ जग्गा मारिया, ओ जग्गा मारिया, बोर्ड दी छावें ते तू मन रेत बदरी क्या लिखा हुआ। चाचे इस्माइल की आवाज़ उस कच्ची सड़क से उठने वाली मिट्टी के दोष पर सारे में फैल रही थी। चाचा तान लगाता तो साथ में घोड़े की बाग को ढीला करके झटका देता और घोड़ा तांगे को खींचता हुआ मंजिल की तरफ बढ़ता रहता। वो मिट्टी से बचने के लिए वो मिट्टी से बचने के लिए नाक तक स्याह चादर खींच के बैठी थी। माथे पे आया पसीना साफ करके चाचे से बोली, चाचा जी आज हमें मशरकी दरवाजे से हवेली लेकर जाओ। उन लोगों का तो बचपन यहीं गुजरा है, मगर मैंने कभी उस तरफ गई भी नहीं। जन्नत के कहने पर सब लड़कियों ने उसे ऐसे देखा जैसे उसका दिमाग चल गया हो। रामपुर के दो दरवाजे थे, मशरकी और मगरबी। मगरबी जानिब चौधरियों की हवेली और घात थी, जबकि मशरकी जानिब खानों की हवेली थी। इस्माइल चाचा उन्हें मगरबी दरवाजे से ही कॉलेज लाते ले जाते थे, जो कि करीबी हिस्से में था। ना ना दिए, ये गल ना करना। जहर भावें चुटकी ही क्यों ना होवे, ओ जहर ही होंदा है, ते बेवकूफ़ी भावें एक लम्हे दी होवे, ओ किसी दी गल दा नतीजा बदल सकदी है। मैं अज तुम लोगों को इधर ले जाऊं ते कल को चौधरियों को क्या मुंह दिखाऊं। चौधरी जफर ने मेरी संगी ब्रैकेट गर्दन ते नू ब्रैकेट नाखून रख के तुम लोगों को मेरे नाल भेजता है। ओहो चाचा जी, इतनी दोपहर को चौपाल खाली पड़ा होगा ते गलियां भी। तुसी सानू ले जाओ, जफर पाजी से मैं खुद गल कर लूंगी। शीरीं तू भी कह देना, वो शीरीं से बोली। लहजे में अज़ली तमकन थी। जाने क्यों आज दिल कर रहा था कि वो इस खूबसूरत तस्वीर को दूसरे रुख से भी देखे। चाचा इस्माइल ने घोड़े को हंटर लगाया और वो सरपट मशरकी दरवाजे को मुड़ गया। अब सब लड़कियां दिलो जान से मुतवज्जा हुईं। चौपाल वाकई खाली पड़ा था। चाचे की कुछ सांस बहाल हुई। वो हल्की रफ्तार से तांगा चला रहा था। निर्मा, शीरीं और बुशरा याद कर रही थी। वो देखो कितना बड़ा हो गया, वो देखो कितना बदरंग हो गया, जैसी यादें। ओ पुत्री पैंदा बाबूजी, अज ए शाही सवारी इधर आई है, खैर ते है बाबा जी। चाय खाने के छप्पड़ के बांस से तकरीबन झूलता हरमन सिंह इस्माइल को देखते ही ललकार के बोला। चाची इस्माइल के हाथ कपकपाए, माथे तक हाथ ले जाकर सलाम किया। पुश्त किए चाय पीते मूसा ने जरा की जरा गर्दन घुमा के देखा। चाय खाने में बजने वाला पश्तो गाना कहीं दूर से मध्यम सी कान बड़ी आवाज जैसा लगने लगा। वो उठा। शीरी ने सहम कर चाचे की कमीज का दामन पीछे से पकड़ लिया। तांगा रोक जरा। वो आस्तीन चढ़ाता तांगे तक आया। कोई अंधा भी होता तो जन्नत पर नेजे सी कड़ी उसकी नजरों की नोक जांच लेता। चाचा तांगा मत रोकना, जन्नत ने नीलमा की कोहनी दबाने के बावजूद तमकनत और तहक्कुम से कह डाला। वो बेसाख्ता मुस्कुराया। तांगा ना रोकने का मतलब जानता है? चाचे के पसीने से कमीज रंग बदल गई। अगर रोक डाला तो छोटी मोटी ते मैं खुद उठा डालूं। वो आंख ना झपकती थी, मुकाबले की ठनी हुई थी। हरमन सिंह का नमक जोश मारने लगा। ए बीबी, वो उंगली उठाकर बोलने लगा, तू चुप रह, मैं कमियों के मुंह नहीं लगती, और ये उंगली भी नीचे रख वरना सारी जिंदगी चार उंगलियों से गुजारा करना पड़ेगा। तू चल चाचा। मूसा का कह कहा दरख्तों में छुपे परिंदे उड़ा देने वाला था। खानजा जरा शम बीबी, खानजा जरा शम। वो हाथ से जाने का इशारा करने लगा।
तांगा आगे बढ़ा। जन्नत ने मुड़कर देखा, वो सीने पे हाथ रखकर जरा सा झुका। वो सीधी हुई, मुस्कुरा के लड़कियों से राजदारी के वादे ले रही थी। ये लड़कियों के राज भी ना। आम के बाग में दरख्तों पर आया बोर अब छोटी छोटी कच्ची कैरियों में बदल रहा था। फिजा भी तुर्श हुई थी। कोयल किसी रिकॉर्ड की तरह सारा सारा दिन कूकते न थकती। बागों के रखवाले आवाज़ें लगाते, हुन छे हुन छे, हुर हुर। बच्चों के गाल और थोड़ियाँ कच्चे आम का पानी लगने से दागदार हो रही थी और लड़कियों की ओढ़नियाँ सब्ज ही नजर आती। वो सुबह से बाग में जाने को मचल रही थी। मियाँ जी ने रोक दिया तो उस बात पर अड़ गई, आज जाऊंगी वरना कुछ ना खाऊंगी। दोपहर को तारिक डेरे से आया। सतून से टेक लगाए मुंह फुलाए उसे बैठे देखा तो गाड़ी निकाल लाया। लड़कियों ने जूतियां फेंक खुद से फंसा पजारों में खुद को भर लिया। वो कुलसूम के हाथ में टोकरी पकड़ा के उससे आगे आगे निकल रही थी जब फाटक पर गुड्डू मिल गया। वो कहता है मुझसे मिल। वो रो देने को था तो क्या बोला उसे? उसने दिमाग में बढ़ बढ़ चलती आग को मुंह का रास्ता दिखाया। मैं शदाई हूं उसका, किसी को बताया ते वो भी मारा जाएगा और तू भी। उसे कहना मैं दुश्मन की लाश भी भलांग के ना गुजरूं, कजा के उसके साथ कब्र ही बना लूं। वो चुटिया लहराती आगे बढ़ गई। दिल दरिया समुंदरों डूंगे ते कौन दिला दिया जाने हो। आज बाग से फल उतर रहा था। मज़ारे भागम भाग फल उतार और समेट रहे थे। मियाँ जी ने जन्नत के कहने पर तीन दरख्त लड़कियों को दे रखे थे। आज वो कनीज़ों के साथ अपने दरख्त देख रही थी। जन्नत परेशान नहीं मगर उलझी हुई थी। मूसा ने गुड्डू को परेशान कर रखा था। वह हर दूसरे दिन रोता हुआ उसका कोई पैगाम ले आता। जन्नत अब फट पड़ने के करीब थी। नीलमा सदा की डरपोक, वो उसे खामोशी के असबाब पढ़ाती रहती जबकि वो अड़ियल चौधराइन थी। जो कह देती फिर उसके वास्ते सुई के नाके से भी गुजर जाती। वो नंगे पांव चलते हुए बाग के आखिरी कोने तक चली आई। आगे पक्का नाला था, फिर खानों का लीमू और माल्टों का बाग। वो आम के दरख्त का घूम कर जायजा ले रही थी जब कोई शय ठक से कमर पे लगी। वो तैश से मुड़ी। वो इबन ढीठ एक वो इब्ने ढीठ एक लीमू के पौधे के पास पुश्त पर बाजू बांधे मुस्कुरा रहा था। तू चाहता क्या है? वो सियाह चादर को गाल पे फैलाकर फुनकारी। तू क्या सुनना चाहती है? वो घूरी, वो मुस्कुराया। अगर तू ये समझती है कि मैं मर मिटा हूं तुझ पे तो अपनी ये गलतफहमी दूर कर ले। मैं तो बस ये देखना चाहता हूँ कि इस सियाह चादर के पीछे सोने सा क्या चमकता है? वो हनूस मुस्कुरा रहा था। तू मरेगा। न जाने ये तबसरा था या डरावा। ले फिर मैं मर गया। वो रुकी, फिर तेजी से पलटी। कुछ देर और रुकती तो दुश्मन की जीत यकीनी थी। एक कांटा एड़ी में घुसता उसकी राह रोक गया। वो कराह के नीचे बैठी। वो लम्हों में नाले के उस पार आया था, उस जगह जहां गाय भैंस घुस जाने पर तीन चार कत्ल हो जाएं। घुटनों के बल बैठ के उसका कांटा खींचा। या तो तू पैदाइशी सरफिरा है या खुदकुशी का इरादा किए बैठा है। वो कहे बिना न रह सकी। तुझे क्या लगता है? वो पूछे बिना न रह सका। निगाहें उस पर जमी थी। अगली जुमेरात हजवेरी शाह का मेला है। सारे चौधरियों के सामने आके हरी कांच की चूड़ियां मुझे दे जा। जहां बुलाएगा आऊंगी। मैं भी तो देखूं इस बर्फ की धरती पर सूरज चमकता कैसा लगता है। ले फिर बचा ले चौधरियों को अब, ना तेरा खून निकले ना उनका। उसकी मुस्कुराहट सिमटी। बड़ी कम कीमत लगाई है अपने पांच मिनट की। किसी जान को तलवार की नोक पर सजा दिया है अपने पंद्रह मिनट के लिए। वो तसीह करते हुए मुड़ गई। वो मुस्कुरा कर उड़ता हुआ नाले के दूसरे पार गया था। तुझे क्या लगता है वो आएगा? नीलमा लोगों में रास्ता बनाती उसके साथ चल रही थी। मेले में जोरों का रश था। आज फिर तारिक ही काम आया था। बाकी लड़कियां इधर उधर घूम रही थीं। उनके साथ गुड्डू और सफर भाई का काम ही था। तारिक जन्नत के पीछे पीछे था। सात चादर अस्तहा बरदार भी थे। नीलमा फिर उसके कान में घुसी। पता ना वो मरेगा कमीना। दिलकश सा मुस्कुराई थी। नीलमा ने दहल कर देखा। तू क्या चाहती है? बस उसकी सुनहरी आंखों को करीब से देखना चाहती हूँ। जानती है मैंने आंखों का ऐसा रंग पहले कभी नहीं देखा, जैसे जैसे पकी हुई गंदुम या फिर पीपल का थाल या फिर जन्नत। वो कातिल है, दुश्मन है हमारा। फूफा जी, शर्जील भाई और जाने कितने मुजारे। तू किस राह पर चलना चाह रही है? नीलमा जैसे बेबस हो गई। वो चुपचाप चलती रही। ठेलों पर पड़ी चीज़ों को इन्हमाक से तकती रही। अगर वो आ गया तो मिलने जाएगी उससे? जाऊंगी, उसने कंधे झटक कर कहा। मतलब तू पहले से सोच बैठी है। मेरे सोचने से कुछ होता तो ये तेरा ताया ज़ात सिरे से गायब होता। वो तारिक के जल्दी जल्दी उनके सर पर पहुंचने पर बोली। चूड़ियां के स्टॉल पर आकर वो रुकी थी। एक लड़का तेजी से उस जानिब आया और चूड़ियां दिखाने लगा। वो बेतवज्जही से इधर उधर देख रही थी। तारिक उसे भी ये दिखाता तो कभी वो।
तारिक उसे कभी ये दिखाता तो कभी वो। लड़का यकायक एक सब्ज कांच का गुच्छा उसके हाथ में तकरीबन थमाते हुए बोला, बाजी ये देखिए, ये रंग ते बना ही तुसा दे हथ लई है, पहन के ता देखो। उसी वक्त एक सफ़ेद घोड़ा हनहनाता हुआ करीब से लोगों को रोनता हुआ गुजरा। अजब चीखो पुकार मच गई। कोई बोला, ओ बच के, मूसा खान का घोड़ा भाग गया। वो चौंक के पलटी। वो गोली की रफ्तार से इधर आ रहा था। दाएं जानिब मुड़ते मुड़ते वो ठक से उससे टकराया। सब चौंक के देखने लगे। वो घुटनों के बल जमीन पर था। अजब अफरा तफरी में बोला, ये चूड़ियां आपकी हैं? उसने जन्नत के हाथ में पकड़ी सब चूड़ियां उसके सामने की। वो मबहूत सी रह गई। मूसा ने उसका हाथ पकड़कर चूड़ियां उस पर धरी और वैसी ही अफरा तफरी से घोड़े के पीछे भाग गया। सब लम्हों में हुआ था। समझ में आने पर वो मुस्कुराई थी। बेइंतहा दिलकश मुस्कुराहट। चूड़ियां लेकर मुड़ी। ये कितने की हैं? हो गया। लड़के ने हाथ से इशारा किया। उसने चूड़ियां किसी मता की तरह समेटी और आगे बढ़ गई। जन्नत, तू ना जाना। नीलमा का दिल पहाड़ चढ़ती चूंटी के कदमों सा डगमगा रहा था। तू ना रोकना। जन्नत का दिल पहाड़ के पार की दुनिया को तस्खीर कर लेने के जोश में उछल रहा था। उसने आंखों में काजल की धार फेरी और नीम तारीकी में उस मुनकश आईने में खुद को देखा। जफर पाजी को पता चल गया तो छोड़ेगा नहीं किसी को भी। जन्नत ने स्याह चादर ओढ़ी। मैंने जबान दी थी उसे। नीलमा का बाजू पकड़ के दबे पांव बाहर निकली। दिल के गुनाह जबान पर न डाल। पंखों की खड़खड़ाहट ने दबी दबी खामोशी को साज होने से बचा लिया। वो पिछले दरवाजे तक आई। तेरहवीं के चांद ने हर शय पे अपना रंग फेर दिया था। सारे गांव में कुत्ते भौंकने और गीदड़ों के गुर्राने की आवाज़ें चकरा रही थीं। सवा बारह के करीब वो बरगद के दरख्त के पास पहुंची। कदमों की चाप सुनकर वो पलटा। सियाह शलवार कमीज, आस्तीन मोड़े, माथे का पसीना साफ करते वो उस तक आया। पक्की चौधराइन निकली हो। तुझे क्या लगता था चौधराइन मुकर जाएगी? वो सियाह चादर का कोना दांत में दबा कर बोली। वो सर झटक कर मुस्कुराया। आल ताके ना। वो बरगद के गिर्द बने ईंटों के हसार की तरफ इशारा करके बोला, मैं पंजाबन हूँ खान साहब। आल ताके ना मतलब इधर बैठो। वो वजाहत करने लगा। वो संभल के बैठ गई। वो कुछ फासले पर बैठा। अच्छा, फिर ज़ात ज़ारशम का क्या मतलब हुआ? वो बगौर उसे देखने लगा। बचपन में जब कभी मैं कोहाट से इधर आता तो साहब जान से कहानियाँ सुनता, क्योंकि मोरे ब्रैकेट मेरी माँ हम बहन भाइयों को सिर्फ हदीस सुनाती, कहानियाँ सिर्फ साहब जान सुनाती। हर कहानी मुझे हैरान करती। भला ऐसे कैसे हो सकता है कि एक शहजादी बरसों से किले में जादू से सो रही है और शहजादे के आने पर हर जादू आपो आप टूट जाता है। एक दिन मैंने साहब जान से पूछ लिया, बोली, हर कहानी में मोहब्बत ज़रूर होती है, किसी भी रूप में, और हर मोहब्बत की एक पहेली ज़रूर होती है। पहेली समझ लो कोई तलस्सुम या मंत्र जो कहानी को आगे बढ़ाता रहता है। तो जन्नत फातिमा, तू समझ ले कि हमारी मोहब्बत की पहेली इसी जुमले में है। मतलब बता दिया तो तलस्सुम टूट जाएगा। अगर मेरा कोई बड़ा किसी खानजादी के लिए मोहब्बत का लफ्ज़ बोले तो तू क्या करेगा? कोई चौधरी किसी खानजादी को इतना चाहे तो जितना ये खानजादा इस चौधराइन को चाहता है। जन्नत उसके यकीन पर बर्फ़ सी हो गई। चांद ने उस गंदम सी आंखों वाली की बलाएं ली थी जिसने इस मुंह जोर लड़की को चुप लगा दी थी। वैसे पक्की हवेली वाले मोहब्बत नहीं करते। पक्की हवेली वाले मोहब्बत के बगैर यहाँ तक चले आए हैं, खुद सोच। मोहब्बत हो गई तो कयामत हो जाएगी। दोनों ने कुछ लम्हे रुक के एक दूजे को देखा। आंखों में है इतनी हिम्मत की तहरीर। Pathan ने सीने में सांस भरकर पहल कर दी, फिर कब मिलेगी? शक्ल देखी है अपनी? वो हूं वाले अंदाज में बोली। बढ़ती पढ़ती वढ़ती भी है या बस जबान की धार तेज करती रहती है? वो मुस्कुराई तो गोया वो उसे जानने जा रहा था। कॉलेज जाती हूँ अगले महीने चौदह पूरी। तू बता कुछ करता भी है या बस हाथ ही चलाता है गरीबों पे? कुछ नहीं करता, बस हाथ ही चलाता हूँ मुतकब्बरों पे। मूसा की मुस्कुराहट पे उसका माथा शिकन ज़दा हुआ। गुस्से से उठी, अभी दो मिनट है तेरे पंद्रह मिनट में से। तू तो पाँच मिनट कह रहा था उस दिन, फिर कब मिलेगी? चल रहने दे, तू और मैं नहीं चल सकते। वो कहकर चादर दुरुस्त करने लगी। कुछ सोना सा फिर चमका। मूसा जवाब देना भूल गया। सर उठाए उसे देखता रहा। वो मुड़ी तो बेचैनी से उठा। कुछ कदम पर वो रुकी। पुरानी हवेली में बुध को मिले तो ये स्याह रंग ना चढ़ाना, बेचारे चंद की सारी मेहनत ज़ाया कर देता है। वो लम्हों में फैसला करती आगे कदम बढ़ा गई और वो चंगेज़ खान के पोते की नस्ल का लड़का वापस वहीं बैठ गया था। चांद उसकी मुस्कुराहट पर मुतफक्किर हुआ। परांदे को आखिरी बल देकर उसने खराशों से भरे आईने में खुद को देखा, जैसे कोई संदल से तराशी मूरत। अलबत्ता चेहरे पर उम्र से मैल उम्र से मेल खाता बांकपन ना था, एक रगड़ सी थी, वक्त की हालात की रगड़। होंठों की गुलाबी डिबिया में लिपटे रंग से मजीद गुलाबी करके वो चार चारपाइयों के सहन में चली आई। अब्बा अपने साफे से माथा रगड़ता नीम दराज सा हुक्का पी रहा था। अम्मा अपलों को तंदूर में तरतीब से रख रही थी। अब्बे ने हाथ के इशारे से उसे बुलाया। वो पाइंती पे टिक गई।
की कहता है वो? अब्बे का इशारा वो लम्हों में समझी। कहता है मैं ज़मींदार हूँ, फसल हाथ से उगाता और हाथ से काटता हूँ। जो पक के खुद गिर जाए उसे अपने गोदाम में नहीं रखता, ते दिल में कैसे रख सकता हूँ। जिस दिन कोई खड़ी फसल सी मिल गई ना, ते फिर चाहे वो चौधरियों की क्यों ना होवे, अपने हाथों काटूंगा। मैं भी सोचा चल कोई गल नहीं, गुलबाज जान देता है और रोकड़े भी, ते खैर उस करेले को क्यों मुँह लगाऊं। ले ऐ की गल हुई, सारा पैसा ते उस शेर ते धाने विच है। ज़मीनों, मुर्गी फार्म, मछली फार्म और बाकी सारे कारोबार सब दी कमाई अपनी जेब में रखता है। और मैनू ते पता है, एक कदम पीछे चलता हूँ उसके। तू किसी तरह उसे बुला लेना उस मोहल्ले तो समझ पूरा रामपुर खिलाएगी कसम नाल। वो बाप था जो बेटी को दिन बदलने के नुस्खे बता रहा था। इस मोहल्ले का तकरीबन हर घर ही ऐसे बाप भाइयों से भरा था जो पान, सिगरेट, मुर्ग मुसल्लम खाते अपनी बेटियों के बल चौधरियों और खानों को अंदर ही अंदर से खोखला कर रहे थे। संदली उठी। अब्बा तू कहता है तो एक बारी फिर कोशिश कर लेती हूँ, पर यह मूसा भी ना नक से नक्सीर निकलवाएगा, तू देख लें। वो बात मुकम्मल करके दरवाज़ा पार कर गई। विलायत खान, बंगिश और महमूद अल्लाह चौधरी दुश्मनी की वजह भी भूल चुके थे, मगर कत्ल फिर भी होते। जहां जिसका वार चलता वो चला जाता, फिर दूसरे का वार चलता तो वो पहले का दुगना होता। न किसी ने गुमान किया न तदबीर। फिर उन पत्थर दिलों के दरमियान एक बनफशी फूल खिल उठा था। खानों और चौधरियों के दो मुंह जोर हर बुध को पुरानी हवेली में ज़मीन खोद खोद कर दुश्मनी के बीच रामपुर की ज़मीन के सीने से निकालते। अगले बुध फिर ज़मीन वैसे ही भरी होती, मगर वो दोनों न थकते, एक दूसरे को काट खाने को दौड़ते। वो दोनों बुध की हर रात सिर्फ पाँच मिनट एक दूसरे को देखते, किसी बात पर लड़ते और ये जा वो जा। रामपुर में कोई न जानता था इस बार की गंदम के साथ उनके घरों में मोहब्बत का एक राज भी आया है। आपा जी कैरियों को अचार डाल चुकी और अब लीमू और सब्ज मिर्च की बारी थी। सब मुलाजमाएं बागम बाग मुख्तलिफ अशिया ऊपर नीचे ले जा रही थीं। आपा जी छत पे पीपल के साय के नीचे चारपाई धरे बैठी मुलाजमाओं को हदायत दे रही थीं। जन्नत आखिरी पेपर देकर आई तो कपड़े तब्दील करके ऊपर चली आई। बाकी सब लड़कियां भी आ गईं। वो आपा जी की चारपाई पे लेट गई। सखा ऊंची आवाज़ में तान लगाए बैठी थी, साथ ही साथ सारे मर्तबान धूप में रख रही थी।
हो बाजार रोकते दे सरे, कुछ और गाना सा लिखा हुआ है अजीब सा। वो झटके से उठी, बैरूनी मुंडेर की तरफ आई। वो साहब जान की छत पर खड़ा पसीना पसीना हो रहा था। वो मुस्कुराई। जाने दिल को कैसे पता चल जाता था उसकी आमद का। मूसा ने इशारे से पर्चे के मुतल्लिक पूछा। उसने हाथ खड़ा किया। ठीक हो गया। फिर हाथ से कहा, जाओ। उसे तरस आया था। वो सर्द इलाके का Pathan गर्मी में ख्वार हो रहा था। वो हाथ में पकड़ा भुट्टा दिखाने लगा। जानता था उसे भुट्टा बहुत पसंद है। जवाबन उसने अपने पीछे इशारा किया, फिर कानों को हाथ लगाया। बाबा माफ कर और जा। मूसा ने अपने सीने पे हाथ रखा। यानी मैं खा लूं? वो अपनी हंसी दबा के सर हिलाने लगी। कभी कभी वो यूं ही मोहब्बत दिखाता और कभी बे इंतहा खड़ूस हो जाता। जन्नत को उसकी समझ न आई। हाँ, जन्नत ने कभी उसे रियायत न दी, कभी मीठा बोल के न दिखाया, फिर भी वो उसे चाहे जाता। वो सही कहता था कि चौधरी ऐसी मोहब्बत कर ही नहीं सकता। वो हशाश बशाश ताज़ा दम के कमरे से बाहर निकला। वलायत बंगेश अपने छह बेटों और छह पोतियों के हमरा रामपुर में पथरीली हवेली के नाम से मशहूर उस हवेली में रहते थे। बहुत बड़ी हवेली के चारों तरफ कमरे ही कमरे थे। दाएं तरफ पत्थर की जालियों से एक हिस्सा मखसूस करके वहां खुला बावर्ची खान खाना बनाया गया था। मर्दों के लिए लकड़ी के बड़े पटरे थे। वो आते तो मुलाजमाएं वो आगे कर देती, खा के उठते तो उठाकर बरामदों में सजा देती। वो पाँव की धमक पैदा करता हुआ आया और गुलशेर के साथ बैठ गया। संदली खाना आगे रखने लगी। सात आठ लड़के बैठे तेज तेज पश्तों में कोई बात कर रहे थे। मूसा को जल्दी थी। आठ बज गए थे जबकि साढ़े नौ पर उसे पुरानी हवेली पहुंचना था। गुलशेर उसका चचा ज़ात तो था ही, मगर वो उसका सबसे अच्छा दोस्त भी था। वो उसकी आस्तीन खींच कर मतवज्जा कर रहा था। तूने वो चौधरियों की लड़की देखी है जिसका जिक्र अरबाज कर रहा है? मूसा के हाथ रुके। निश्ता निश्तजा फरेगदा रोड ब्रैकेट नहीं, तुम छोड़ो मेरे भाई। उसे सख्त बुरा लगा था। नहीं छोड़ता, दरअसल वो जफर चौधरी की सबसे छोटी बहन है, मुझे सुरैया ने बताया। अभी वो बात कर ही रहा था कि चटाक की आवाज़ पर मूसा बेसाख्ता उछला। उसे लगा ये थप्पड़ उसे लगा है, मगर गुलजार लाला सुर्ख आंखें लिए गुलशेर को गिरेबान से पकड़कर उठा रहे थे। वहां बैठे सभी लड़के एक साथ उठे। तेरी मोरे ने ये नहीं बताया कि रिज़्क खाते वक्त रब का नाम लेते हैं, कुफर का जिक्र नहीं करते, मुंह पलीद हो जाता है। फिर तू उन पलीदों का नाम भी कैसे ले रहा था रिज़्क सामने रख के? हैरान सब हुए, मगर मूसा को यह बात कोड़े की तरह लगी। वो लहूलुहान हो गया। इतनी नफरत! नवाला उसके हाथ से छूट गया। वो सुन सा वहीं बैठ गया।
लोगों की दुश्मनियां होती होंगी, मगर हमारी सिर्फ नफरत, सिर्फ नफरत। कोई उनका नाम भी ना ले इस घर में, नाम भी ना ले, वरना सांस तक के टुकड़े करके करेगा ये बंगश उसके। गुलजार लाला आगे बढ़ गए। मूसा खान कोई औरत होता तो बैन कर कर के रोता। उसने सर में उठती टीसों को आंख मीच कर दबाया। मूसा, क्या आज पानी पे नहीं जाएगा? शहबाजी को कह दूं? हम्म। वो सर पाँव लपेटे खेस ताने सरे शाम ही लेटा था। तो मुंह क्यों छुपा रहा है? मुंह तो गुलशेर को छुपाना चाहिए, मगर देख वो तो सरमद के साथ मिलके गामे से ताबिश की बाजी लगा रहा है। गुलबाज ने इस बार खींच कर खेस उतारा। मूसा की नजरें घड़ी पे टिकी। दस बज गए थे। वो करवट लेकर लेट गया। सर में शदीद दर्द था। लाला, ओ लाला, निश्ता सतर गई नम ब्रैकेट आंखें बंद न कर, मेरी बात सुन। जमाल उसका छोटा भाई था, जबकि खुशहाल बड़ा। वो मंझला था। खुशहाल को खुशहाल को हाट में होता था। वो जंगलात के महकमे में आला ओहदे पर था। गांव की दुश्मनियों से दूर वो आराम से ज़िंदगी बसर कर रहा था, जबकि जमाल अभी सत्तरवें साल में दाखिल हुआ था। वो दुश्मनी से खार खाता था। वो सिर्फ पश्तो फिल्में देखना चाहता था, ख़ास तौर पर सोबिया खान की। मूसा ज़हीर खान का वो बेटा था जिसे वलायत खान बंगिश मर्द समझते और अपना दायां बाजू मानते थे। कुछ मामलों में वो हद से ज़्यादा सफाक था और यही सफाकियत उसे विलायत खान की नज़र में मुमताज़ करती थी। क्या है? वो खेस के अंदर से ही बोला, कुछ पैसा दो, हम फिल्म देखेगी। वो अभी छोटा था, मोरे के साथ रहने की वजह से ज़बान ज़्यादा पश्तो ही थी। इस वक्त जमुर्द अपने पैसे से फिल्म लाई है सोबिया खान की। अम से बोली, पैसा लाओ और देख लो। वो ताया ज़ात जमुर्द लाला की बात कर रहा था। मूसा ने बेदिली से जेब में हाथ डाला और जो हाथ लगा निकाल कर उसे थमाया। गुलबाज चहलकदमी को निकल गया। मूसा फिर से चादर ओढ़ने लगा। करवट बदल बदल कर थक गया। आंखें मीच मीच कर भी देख लिया, मगर नींद न आई। साढ़े ग्यारह बजे हिम्मत जवाब दे गई। वो उठ बैठा। बिस्तर पर लेटे बाकी पांचों उसे देखने लगा। वो जो तेजी से दरवाजे की तरफ को बढ़ा था। ओ भाई किधर? किसी ने हाँक लगाई। एक काम भूल गया था। वो सुनसान गलियों में भागते हुए एक जगह रुका। दीवार में नस्ब दिया उखाड़ कर फिर से रफ्तार पकड़ी। पीपल वाली गली में दिए को बमुश्किल संभालता पुरानी हवेली की छत तक पहुंचा। हर बार की तरह हाथों पर जख्म आ गए। पाँव पाँव की उंगलियां मुड़ी, सांस भूल गई, मगर वो पहुंच ही गया। वो हर बार की तरह वो सीधा से गुंबद पर पाँव धरे सिमट के बैठी थी। सारे गांव में हूं का आलम था। पीपल के पत्ते
घड़ी घड़ी तालियां पीटते, उन दोनों के हौसले को दाद देते। वो पीछे से धमक पैदा करता हुआ आया, सामने वाले गुंबद पे बैठ गया। बारह तो बजे नहीं, चल तेरा वक्त बदल दूं। वो उसके रवैये की तरफ इशारा करता हुआ बोला, यूं जैसे कुछ हुआ ही ना हो। फिर हथेली उसकी नाक पे जमाई और बाकी पंजा चेहरे पे फैलाया, फिर हाथ दाएं तरफ घुमा दिया। जन्नत ने उसका हाथ झटका, अपनी जगह से उठ खड़ी हुई। मैं साढ़े ग्यारह बजे तक सिर्फ तेरी गैरत देखने बैठ बैठी रही हूँ कि कैसे कोई लड़की अपना सब कुछ दाव पे रख कर यहाँ तक आई और आगे वाला अपनी औकात ही दिखा दे। जन्नत और ये बताने बैठी थी कि अब कभी इधर आया तो मुंह तोड़ दूंगी, अगर आज ना बताती तो अगले बुध तू फेर आता। हुन शक्ल गायब कर यहाँ से। बात तो सुन ले। वो वापस मुड़ी, मेरी बात तू सुन ले, दफा हो यहाँ से। तू नहीं जानती आज मैंने क्या महसूस किया। मुझे कहानियां ना सुना। वो तड़की, कहानियां सुनाने वाला होता ना तो तू अभी तक बैठी मुझसे कहानियां सुन रही होती। पूरी बात तो सुन ले। हाँ सुना, एहसान कर ही डाला। मूसा ने उसे सारी बात मनो अन बताई। सुनने के बाद बोली, हाँ तो फिर? रौनक में जरा भर भी फर्क ना आया। मुझे लगा हम खुद को धोखा दे रहे हैं। जब ये लोग दिलों को इतना ही तंग किए बैठे हैं तो मुझे कोई हक नहीं कि तुझे भी अपने साथ घसीटता फिरूं। मुझे लगा जितनी जल्दी हो सके मैं तुझे वापस कर दूं चौधरियों को। जन्नत तुझे नहीं पता मुझे कैसा लगा, मैं मरने को हो गया, तू नहीं समझेगी। अच्छा तो उन गैरों के डर से जन्नत को छोड़ देगा? वो पीपल के पत्तों में आंखें गाड़ के बोली। उसे देख लेती तो हिचकियां गला घोंट देती। मूसा क्या जाने कि जन्नत ने गुजरे दो घंटे में खुद को कैसा बंजर पाया है। मूसा क्या जाने कि जन्नत ने अनजाने खौफ को खुद में हलूल होते देखा है। मूसा ने थक कर उसे देखा, कितना कमज़ोर साबित हो रहा था वो उस लड़की के सामने। ये ले, जल्दी में यही यही हाथ लगा तो मैंने सोचा खाली हाथ जाने से बेहतर है। उसने हाथ में पकड़ा दिया, उसके सामने किया। अगले हफ्ते कुछ अच्छा लाऊंगा। जन्नत ने हाँ वाले अंदाज में सर झटका। जन्नत ने दुपट्टे के पल्लू से एक धागा निकाला। ये ले, गुलशन ने आज शाम ही बनाकर भेजा था। ये कलाई पे बांधने वाला खूबसूरत सियाह गुंधा हुआ धागा था। मूसा फिर से शर्मिंदा हुआ। दोनों हर बार एक दूसरे को कुछ ना कुछ ज़रूर देते। मूसा हर बार ही शर्मिंदा होता क्योंकि जन्नत उसके लिए जो भी लाती वो बेहतरीन होता। अच्छा अच्छा किया तू ये ले आया, मेरे परिंदों का बाजरे वाला कटोरा कल टूट गया था। मूसा के घूरने पर वो गर्दन पीछे को
लटका के हंसी और रामपुर के हर सहन में धरे चूल्हे ने खुद को सर्द होते पाया। मूसा ने धागा जेब में रखा और दीवार से छलांग लगा दी। मोहब्बत ने आज भी हर फैसला अपने ही हाथ में रखा। पुजारी तो बस अमल करने वालों में से होते हैं ना। जनते मुंडा वाकई चाहता है तुझे, नीलमा ने मान ही लिया। जन्नत ने खुद में शहद जैसी मीठी नहरें बहती देखी। मोहब्बत ना भी करता ना नीलमा, जन्नत ते उसके हौसले पर मर मिटी थी। बस एक गल है, वो हंसा ना करे। हंसता है ते अंदर से कोई जोर देकर कहता है तू मरेगी कमीनी। वो दोनों हंसी। बुशरा ने हाथ वाला पंखा रोक के उनके गुलनार चेहरे देखे। बाहर से जफर पाजी के धाड़ने की आवाज़ पर वो बाहर को दौड़ी। वो सफीना भरजाई की चोटी पकड़े उन्हें दाएं बाएं झुला रहे थे। कमीनी जात, मेरे पुत्र को हाथ लगाया तो मैं हाथ ना काट दूं। जन्नत के अंदर नफरत उमड़ी। जफर पाऊजी अपने इकलौते कामी के लिए ऐसे ही बावले थे।
मूसा पुरानी हवेली आया। कुछ मुजमहिल था। पुरानी हवेली जन्नत की पक्की हवेली का ही एक खस्ता हिस्सा थी जो कम आमदरफ्त की वजह से पुरानी हवेली कहलाती थी। पक्की हवेली की सीढ़ियाँ चढ़ के अगर बाएं जाओ तो पक्की हवेली, अगर दाएं जाओ तो पुरानी हवेली। ये और बात कि पुरानी हवेली का कोई भी रुख ना करता। जन्नत चल भाग चलते हैं, यहाँ कुछ भी नहीं बदलने वाला। जन्नत गंग रह गई। मूसा, क्या तू मेरी इतनी सी इज्जत भी नहीं करता कि ये घटिया तरीन गल करने से पहले ज़रा सोच ही लेता? इतनी सी चाह भी नहीं रखता मेरी कि मुझे घर में बसाने का सोचता। मूसा चुप सा हो गया, थक के गुंबद से सर टिकाया। वो नाराज़गी से पीपल की ओर देखती रही। साहब जान कहा करती थी, मोहब्बत बंद गलियों वाला किला है, एक बार महसूर हो गए तो फिर जितना भी भाग लो जान उन्हीं दीवारों में देनी पड़ेगी। कभी कभी मुझे लगता है कि मैं बहुत सोचने लगा हूँ। वड्डा सियाना ना बन, इतना सोचता होता ते पता होता ना कि मैनू इस गल से कितनी तकलीफ होवेगी। पर तू ना बड़ा मीसना है। तूने सोचा मन गई ते मौजा उधर ले जावांगा पठानों में, कोहाट की तरफ, जहां ना बोली समझ में आएगी ना खानों की ना मकानों की, ते आपो आप मर खप जाएगी। पर मैं भी चौधराइन हूँ, चौधराइन, कोई कमी कमी नहीं। तेरे सिर दी कसम मर जावांगी, इस पीपल की तरह हर शय सह लूंगी, मगर तेरे नाल कहीं ना जाऊंगी जब तक जंज ब्रैकेट बारात ना लेकर आए। ऐसी जंज जो चौबीस गांव देखे, मतलब चौबीस गांव देखे। कुछ आया समझ में? मूसा ने कानों पर हाथ धरे। कितना बोलती है तू। उसे सिर्फ यही बात काबिल एतराज़ लगी। जन्नत वाकई चुप हो गई। मैं सच्ची नाल बड़ा बोलती हूँ ना।
अपने सर पे चपत लगाई। आपा जी कहती हैं, अगले घर इतना बोली तो अगले ने जूता उतार लेना है। है मूसा वाकई? बड़ा ही कोई बदनसीब होगा जिसे सुनहरी के बजाय सुर्ख रंग पसंद होगा। दोनों ने एक दूजे को देखा और सच्ची हंसी पीपल को दान कर दी। वैसे मेरे लाला कहते हैं कि औरत को मारने से बेहतर है कि बंदा खुद को दो जूते लगा ले, क्योंकि चंद दिन बाद भी तो यही करना होता है। जन्नत इतना हंसी कि आंखों में आंसू आ गए। मूसा ने जेब से कुछ निकाल कर जन्नत के सामने किया। वो दंग रह गई। वो पीतल की नफीस सी दो चूड़ियां थीं जिन पर राजस्थानी काम इंतहाई बारीक सा था। मूसा की जन्नत, जन्नत का मूसा। जन्नत ने जवाबन कहते हुए पीपल का पत्ता उसके सामने किया। वो मुस्कुराया। पत्ते पे उन दोनों का नाम कढ़ा हुआ था। जन्नत फिर जीत गई। जन्नत ने उसे घूरा, मगर वो संजीदा था। आज बुध नहीं हफ्ता था, जब ही मूसा खान के हर काम में सुस्ती भरी थी। जाती गर्मियों के घुटन ज़दा दिन थे। गर्मी जाते जाते भी जोर दिखा रही थी। वो सुकून से मछली फॉर्म गया। वहां पानी के इंतजाम के लिए लगे ट्यूबवेलों पे नहाया। मुलाजिमों से मछली घर के लिए ली और जीप गांव की तरफ दौड़ा दी। संदली अपने घर के दरवाजे के सामने पानी का छिड़काव कर रही थी, क्योंकि उसका अब्बा शाम को यही इस्तिराहत फरमाता। उसे देखकर वो हवा में उछल उछल कर रुकने लगी। वो बमुश्किल रुका। खान जी, कदी साढ़े वेरे भी चक्कर लगा लिया करो सरकार। क्यों, गुलबाज नहीं आता क्या? तेवरी चढ़ा के पूछा। आता है बादशाह हो, आता है, मगर दिल आपकी मेज़बानी चाहता है। लेकिन लगता है कि आपको कोई चौधराइन पसंद आ गई है। मूसा ने करंट खाकर उसे देखा। वो पुर इसरार सा मुस्कुराई। हरमन सिंह अगले ही लम्हे वो जुस्त लगाकर जेब से जीप से उतरा और गुर्रा कर संदले की तरफ बढ़ा। वो खौफ से सफ़ेद पड़ गई। मुझे गुलबाज समझने की गलती कभी मत करना संदली। इस बात का ताना मुझे विलायत खान बंगश भी देना तो मैं निपट लूं उसकी पूरी फौज से। जितना धंधा चल रहा है ना उतना ही चला। बड़ी मछली के टोह में कहीं जाल ही ना गवा बैठी। सारा मोहल्ला सांस रोके देखता रहा और मूसा खान अपने भेदी हरमन सिंह के सराहने जा पहुंचा। मुझे नहीं खाना ये सब चारा, कोई ढंग का इंसानों वाला खाना पकाया करो घर में। वो घर में साग चखे बिना छोड़ आया था और जन्नत ने आते ही कटोरा सामने किया। जन्नत का मूसा, ये उन दोनों का दुलार था, लाड था, मगर मूसा साग देखकर सांस रोक गया। मूसा की जन्नत, उसने अपने बाग के चार कच्चे संतरे उसके सामने किए। जन्नत ने चटखारा लिया। मूसा ने उसका अंदाज देखा और सरशार हो गया। इतना कि साग
ये मोहब्बत के मारे भी ना। मूसा, ये हमारी तुम्हारी लड़ाई कैसे हुई थी? जन्नत ने उंगली पर लगा खट्टा संतरा ज़बान से चूसा।
ज़ापरीगदा ब्रैकेट तुम छोड़ो। क्या मतलब तू क्या करेगी जानकर? वो साग से नबर्द आजमा था। तू बता तो। वही जो पंजाब में अस्सी फीसद दुश्मनियों की वजह होती है, यानी तेरे ज़फ़र पाजी ने हमारा पानी तोड़ा था। उस साल हमने सारा सरमाया मंजन ब्रैकेट धान पर लगाया था। फसल तैयार खड़ी थी, पानी ना मिलता तो हम तबाह हो जाते, मगर वही हुआ। चौधरियों ने अपना आप दिखा दिया। बस फिर हो गई लड़ाई शुरू। हमने तुम्हारा, तुमने हमारा। पानी कहाँ से तोड़ा था? वो खूह ब्रैकेट कुएं वाली खेत से, सूफी साहब के घर के सामने से। वो चौंक के बोली, हाँ, तब सूफी साहब की बड़ी साहबजादी की माइयों थी और हम सब लड़कियां ढोलकी पर गई थीं और जब वापसी के लिए मुड़ी तो मैं बड़े नाना ब्रैकेट नाके पर, अच्छा तो मैं बड़े नक्के ब्रैकेट नाके पर किसी को पानी तोड़ते देखा था, मगर वो ज़फ़र पाजी तो ना थे। वो जैसे ख्वाब में बोल रही थी। वो मंजर उसे वैसा ही याद था जिसमें कुछ भी चौंका देने वाला ना था सिवाय उस नीम तारीक वजूद का खुद को सरकंडों में छुपाना। सबसे आखिर में चलती जन्नत ने उस शख्स के इस फेल को हैरत से देखा, मगर तब वो आठ साल की थी और अपनी अम्मी के दुपट्टा खींच के रोने लगी थी। सब समझे वो डर गई है, मगर वो तो उलझ गई थी। मूसा, मूसा वो ज़फ़र पाजी नहीं थे। उसने गोया धमाका किया। सारे चौधरी यही कहते हैं। उसने नाक से मक्खी उड़ाई। मैं झूठ नहीं कहती मूसा, मैंने उस शख्स को खुद देखा था, वो कोई और ही था। अच्छा, फिर कौन था? मूसा ने खाने से हाथ खींचा। वो वो पता नहीं, पर वो ज़फ़र पाजी नहीं थे। चल छोड़ यही रांझा। जन्नत फातिमा, तेरा मसाग अच्छा था। वो उठने लगा। तुझे लगता है मैं झूठ बोल रही हूँ? वो तेज आवाज में बोली। वो तड़क गया। अगर तू सच भी कह रही है तो फिर मैं इस सच का क्या करूं? जन्नत को उससे इस बेनियाजी की तवक्को न थी। वो गुस्से में पागल ही हो गई। तू कुछ न कर, चल के अपने दादा जान के जूते सीधे कर और मैं यहाँ यहाँ लिखा हुआ दा जान के जूते सीधे कर और मैं यहाँ उनके मान बढ़ाती हूँ। और क्या होना है, कल को आ जाए कोई चौधरी मेरा ताबेदार बन के, फिर तू भी आ जाना बताशे खाने। मैं आग ना लगा दूं उन सारे चौधरियों को। एक बात मेरी याद रख, इन सब चौधरियों की मौत मेरे ही हाथों लिखी है, ये तो पक्की बात है, मगर जरा जो तेरी तरफ देखा भी किसी चौधरी ने, कसम से मैं आरी से चीर दूंगा बेगैरतों को। तू गाली दे रहा है मुझे, मेरे भराओं को गाली दे रहा है मूसा। तेरे दिल की कालक अभी भी वैसी ही शदीद है। पहले वो सदमे से गंग हुई, फिर गुस्से में पागल। तू मारेगा उन्हें? हाँ, तू मारेगा चौधरियों को? चल निकल यहाँ से, दफा हो। उसने मूसा को पीछे धकेला। वो छत से गिरते गिरते बचा तो दिमाग उसका वहीं उलट गया। तेरा दिमाग खराब हो गया है? तूने मुझे इतना बेगैरत समझा है कि मेरे सामने मेरे भाइयों को मारने की बात करे और मैं बैठी तेरी मर्दानगी पर वाह वाह करती रहूं।
मैं ही खाइन थी जो उनको धोखा दे दे कर तुझे सींचती रही। अभी जा और कभी इधर मत आना, वरना शोर मचाकर सारा पिंड इकट्ठा कर लूंगी। सही, बड़े वक्त पर असलियत दिखा दी जन्नत फातिमा ने, वरना मैं अपने ही खून से जंग करने चला था। कितना नामर्द था मैं जो एक औरत के पीछे सारी सुध-बुध खोए जान हथेली पे सजाए हर हफ्ते दुश्मन की कछार में आता था। लानत तो मुझ पे, और याद रखना मुझे मुझे कोई शौक नहीं सारी उम्र ये दीवारें फलांग कर लंगड़ा होने का। तुफ है मुझ पर। मामला कुछ ज्यादा ही संजीदा हो गया। लानत तुझ पर नहीं, लानत तो मुझ पर जो आधी रात को जान देने वाले रिश्तों की इज्जत गिरवी रख रख कर तुझसे मिलने आती रही। लानत तो मुझ पर। अब दफा हो जाए यहाँ से और कभी शक्ल मत दिखाना। मूसा को एक धक्का और पड़ा था। हाँ हाँ जा रहा हूँ, अब आऊंगा भी नहीं। अच्छे भले नीले सब्ज रंग के शरबत छोड़ के इन खारे स्याह पानियों का शौक चढ़ा था मुझे। मैं कहता हूँ लानत तो मुझ पर और मेरी जिंदगी की सबसे बड़ी गलती पर, बल्कि गुनाह पर। इशारा आंखों का था। मुझे भी घर की सुनहरी गंदम छोड़कर इन उबले चावलों को चखने का लालच हुआ था। अब भुगत अब भुगता लिया ना। मैं कभी पलट के तुझे ना देखूंगी मूसा, और तू भी अपने गुनाह को दोहराने कभी मत इधर आना। सुर्ख आंखें, भींचे जबड़े, तने असाब, वो शदीद मुश्किल में थी। मूसा ने देख लेंगे वाले कीना तोज अंदाज में उसे देखा और दीवार से छलांग लगा दी। वो जब्त करती गिरती पड़ती सीढ़ियों तक आई, जहां हमेशा की तरह नीलमा ऊँग रही थी। क्या हुआ? वो भी जल्दी से उठी। मर गया कमीना। नीलमा ने हैं वाले अंदाज में उसे देखा। पहले पांच दिन वो बहुत जाम लिए बुड़बुड़ाती फिरी। खानों के आबा की कब्रों तक को लात रसीद करने वाली हालत में रही। घड़ी घड़ी उस पर लानत भेज के खुशो खुरम रहने के वो हर काम करती रही जो पिछले छः माह से उसकी वजह से ताखीर का शिकार थे। मसलन उसने शीरी की शादी पर पहनने के लिए जरतार शरारा दर्जन के सर पर बैठ के मुकम्मल करवाया, जो कि आपा जी को बिल्कुल पसंद न आया। सर्दियों के नए कपड़े भी खरीद लाई और सीने को भी दे डाले। मगर छठे दिन सुबह उठते ही वो मामूली सी बात पर वो चिड़ी के एक माह बाद उस हवेली से रुखसत हो जाने वाली शीरी से भी उलझ पड़ी। सातवें दिन सफीना भरजाई के भाई का इटली से भेजा चाय दान तोड़ बैठी और उनके बोलने से पहले ही कहने लगी, अब आप भी कह ली मुझे गलत, मैं हूं ही ऐसी, आप सबकी नाक में दम कर देने वाली। ऐ काश अम्मा ना मरती, ऐ काश अब्बा मुझसे यूं गाफिल ना होते, ऐ काश मैं भी अपने घर वाली होती।
आपा जी का तस्बीह घुमाता हाथ कांप उठा था। ये खुद तरसी जन्नत में पहले तो कभी ना थी। रात बहुओं के सामने हाथ जोड़ बैठी, वो अलग हक तक। आपा जी, हमें तो शीरी बुशरा से बढ़कर है, हमने तो कभी। वो जो सात दिन जबान से हर किसी को नीलो नील कर रही थी, आठवें दिन मर्दों की सी सॉरी मुर्दों की सी खामोशी तान के बैठ गई। साहब जान की हवेली से खीर आई थी। सारी लड़कियां पीपल के नीचे धरी चारपाइयों पर खीर के साथ मसरूफ साहब जान का अहवाल दरियाफ्त कर रही थी। आपा जी की आंखें नम हो गई। बहन को देखे तो मुद्दतें हो गई, सोचा था बांजी को तो देख पाऊंगी, तो वो भी फालिज से चारपाई की हो गई। चलो रब दी रजा। विलायत खान बंगश की ज़ौजा कनीज़ आपा जी की बड़ी बहन थी। साहब जान आपा जी की भांजी थी। शदीद ख़ानदानी दुश्मनी के बावजूद वो खाला से किनारा कशी न कर सकी, मगर अब वो ख़ुद बीमारी का शिकार थी तो आपा जी अक्सर यूं ही आहें भरती रहती और मर्द जान के अनजान बने रहते। जन्नत पुत्र इधर आ, बालों में तेल डाल दूं, फिर नहा लेना, कल जुमेरात है, इस वास्ते कल हरगिज़ ना नहाना। चल उठ शाबाश। आपा जी उसे पुचकार रही थी और वो जो बुध को भूलने के लिए सब जतन कर रही थी एकदम चटक गई। ना, मुझे नहीं लगवाना तेल, बाल खराब भी हो गए तो क्या है, मैनू कौन सा नीलाम घर विच बालों से ट्रक खींचना है। लड़कियां जोर से हंसती। आपा जी तिल मिलाई। आपा वड्डी की जबान तो देखो कैसे बात को काट काट रखती है, जरा जो लिहाज कर जाए, दीदों में जरा शर्म ना रही इसके। हाँ तो ठीक है, मैं ही बेशरम बदलिहाज और सारी की सारी बुरी हूँ, क्या ज़रूरत है मुझसे बात करने की किसी को, कोई गल ना करे मुझसे, मैं ऐसे ही भली। वो ज़ोरों शोर से रोने लगी। लड़कियां खाना पीना छोड़ भाग के आईं, मगर वो कमरा बंद कर गई। रात को जब मियाँ जी ने दरवाज़ा खुलवाया तब तक वो शदीद बुखार में मुब्तला मरने वाली हो रही थी। ओ मूसा इधर आ, ओ क्या हुआ है तुझे, कितने दिनों से देख रहा हूँ हर किसी को काट खाने को दौड़ रहा है। दित्ते को तीन बार मारा है तूने, और फजल नाई भी कह रहा था कि तू खत बनवाने गया था और छोटी सी बात पर उसकी दुर्गत बना के आ गया है। घर में शाहजीना को भी सही बेवजह डांट रहा था, खैर तो है, इतनी गर्मी क्यों खा रहा है? ज़मीर लाला सख्त लहजे में दरियाफ्त कर रहे थे जिसका वो आदी न था। कुछ नहीं हुआ, क्या होना है मुझे, वो तो दित्ता भूरी को जंजीर से मार रहा था तो मैंने मना कर दिया बस। लाला आज मैं पानी पानी पे नहीं जाऊंगा, तू इकबाल और गुलबाज को भेज देना, हरमन मेरे साथ एक यार की मेहंदी पर जाएगा। वो तो सही है, मगर तू सच बता कि मामला क्या है। तीन बार तो तेरा हाथ ही कटा है काम करते हुए, और ये बुड़बुड़ाते हुए दीवारों को लातें किसके नाम पे रसीद करता है? उसने सर उठाकर उन्हें देखा जो मशकूक नज़रों से देख रहे थे। देख, अगर चौधरियों का मामला है तो फिर खामोशी बेवकूफ़ी है। जानते हो ना कि वो कितने सफाक और घाघ हैं, पीछे से वार करते हैं, इसीलिए कह रहा हूँ अगर तारिक ने कोई चुभती हुई बात कह दी है तो हमें बता, हम खुद देख लेंगे, खुद से कोई कदम ना उठाना। वो कितने सफाक हैं इसी बात का तो रोना है, मैं खुद देख लूँगा, अगर ज़रूरत पड़ी तो आप परेशान ना हो।
हरमन ने तासुब से सर हिलाया। वो चौधराइन उस जवान की जड़ों में बैठ गई है यकीनन, उसने यही सोचा था। दो हफ्तों में उसकी सारी अकड़ निकल गई थी। बुखार था कि जान न छोड़ता, वो थी कि चुप न होती। आपा जी ने सब डॉक्टर हकीम बुला डाले, रामपुर के गिरदोनवाह का हर मज़ार चराग से रोशन कर डाला, मगर वो दिन ब दिन मायूस होती गई। नीलमा अब अगर कभी नज़र अब अगर कभी नज़र आया वो मुझे तो मैं कभी पहचानूं भी ना उसे, अल्लाह करे मर जाए कमीना। वो हिचकियों में कहती, कहता था जन्नत रो के दिखा, अब रोती हूँ तो देखते ही चला आए। नीलमा खामोशी से सुने जाती। नीलमा भला मूसा दी जन्नत को भूल सकता है? चल गलती मेरी ही सही, पर कुछ कहे तो। जैसे जैसे दिन गुजर रहे थे उसकी चुप तवील हो रही थी। उस दिन ज़फ़र पाजी की तशवीश बढ़ी तो उसे शहर ले गए। दो दिन वहाँ रहने के बाद वो कुछ बेहतर हुई तो वो वापस ले आए।
रामपुर के दाखिली रास्ते पर बारात का जमघट्टा लगा हुआ था। नक्सक तैयार बाराती, ढोल ताशे, वो खाली खाली नज़रों से सब देख रही थी। गाड़ी को गांव को मुड़ने वाली गाड़ियां होले होले रवां थीं। एक लम्हे को उसे दूसरी गाड़ी का शीशा नजर आया था और वो थम गई। मूसा साथ बैठे गाड़ी चलाते लड़के से बात कर रहा था। चेहरा दूसरी तरफ था मगर उसने पहचान लिया। वो झुल्लाया हुआ दिखता था। जफर पाजी ने मकबूल को गाड़ी आगे करने को कहा और गाड़ी को झटका लगा। वो चौंक कर सीधी हुई मगर मूसा ने देख लिया। उसे लगा जैसे जन्नत की आंखों में पहचान कम थी। उसने ज़रियाब को गाड़ी आहिस्ता करने को कहा ताकि चौधरियों की गाड़ी गुजर जाए। एक बेचैनी थी जिसने रोम रोम पे कब्जा किया था, ऐसी बेचैनी जो फैसला कुन थी। अगले दिन नीलमा उसे खींच खांच के छत पर लाई थी, जहां सब लड़कियां चारपाइयों पर बैठी माल्टे खा रही थीं। सर्दियां अब शिद्दत पकड़ चुकी थीं। सारे रामपुर पर कहर छाया रहता। वो स्याह शॉल को खुद पर लपेटे सबके साथ शरीक हो गई। लड़कियां अगले माह होने वाली शीरी की शादी के लिए ख़ास तैयारियों में लगी हुई थीं। वो उनकी बातों से उकता कर गुड्डू के घर में झांकने लगी। खाला गंदम धो के फैला रही थीं और वो यकीनन सोन हलवा बनाने वाली थी। जन्नत मुंडेर पर टिक गई। हथेली को गाल पर जमाए वो खाला को देखती रही। बामुश्किल चालीस की खाला को बेवा हुए भी छह साल हो चुके थे। कैसे जालिमों ने दिन दिहाड़े उनके कारखाने में घुसकर उन्हें मारा था और जवाबन उन्होंने जेल में कैद उनके बंदे को मरवा दिया। फिर सब यूं ही चलने लगा। गोली दोनों तरफ से चलती और जिद में ज़्यादातर मुजारे ही आते, कभी इधर के कभी उधर के। नजरें थक गईं तो यूं ही जाविया बदल डाला।
साहब जान की मुंडेर पर कोहनियां जमाए वो जाने कब से उसे देख रहा था। उसने शॉल को आधे चेहरे पर किया। मूसा ने अभी तक सिर्फ उसका आधा चेहरा ही देखा था। कभी कभी वो शॉल सीधी करती भी तो वो पल भर के लिए ही होता। वो उठ खड़ी हुई। वो चौकन्ना हो गया। दोनों हाथ फिजा में यूं उठाए जैसे हार जाने वाले उठाते हैं। वो मुड़ने लगी तो दोनों हाथों से कान छुए। वो फिर भी मुड़ गई। उस रात हफ्तों बाद जन्नत ने पेट भर कर खाना खाया था। बुशरा पलंग के तख्ते पर बेहंगम हाथ मार मार कर गुनगुना रही थी। शीरी मकसूदा से सर पर मसाज करवा रही थी। नीलमा रेडियो की फ्रीक्वेंसी सेट कर रही थी और वो चित लेटी छत को घूर रही थी। जब गुड्डू मुनकश दरवाजे के साथ आन खड़ा हुआ, सबने मुड़ कर देखा सिवाय जन्नत के। जन्नत बाजी, जन्नत बाजी, जरा इधर आओ, गल करनी है। जन्नत यूं उठी जैसे उस लम्हे को पोरों पे गिन रही हो। शीरी मशकूक हुई। गुड्डू इधर आ जरा। टाइम नहीं है मुझे, बस जन्नत बाजी से रियाजी का एक सवाल समझता था। शीरी दहक गई। मुबादा उसी से कुछ न पूछ ले, रियाजी तो शादी करवाने से भी मुश्किल था। जन्नत उसे बाजू से पकड़कर पीपल तले ले आई। हम्म, बता क्या कहना है? वो मूसा खान कह रहा था कि वो बुध को आएगा पुरानी हवेली। क्या बस यही कहा? वो हैरान हुई। माफी तो मांगी नहीं। हाँ बस इतना ही कहा। मरने वाला लग रहा था। कसमें रब दी। जन्नत बाजी तो उससे मिल लेना, नहीं तो रामपुर की हर दीवार में उसका सर छपा होगा। मैं सोचूंगी, तू जा, और हाँ किसी को बताना नहीं वरना तेरा मूसा ते पक्का मरेगा। वो मुंह बसोर के चला गया। जन्नत कुछ सोच के मुस्कुराई थी। चांद ने हफ्तों बाद मुंदी मुंदी आंखें खोली थी। रामपुर की पूरी फिजा खनक ज़दा हो रही थी। चौपाल में बैठे हरमन सिंह ने तान लगाई, या जागदा परवरदिगार रातें, या जागदा पहरेदार रातें, या जागदा इश्क दी रमज़ वाला बारिश मियाँ सब सो जांदे, बस जागदा यार दा यार रातें। जन्नत को अपनी पुश्त पर कदमों की चाप महसूस हुई। दिल चाहा मुड़ के देख ले, मगर वो गर्दन अकड़ा के बैठी रही। वो सामने मुंडेर पे आन बैठा। एक झिझक सी थी जो दोनों के रवैयों में थी, एक सरखुशी थी जिसे दबाए वो दोनों अल्फाज ढूंढ रहे थे। अगर इस बुध भी मैं ना आता तो तुम मर जाती। उसने आधे चेहरे पे खुंडी बीमारी देख ली, शक्ल देखी है अपनी? गर्दन की अकड़ वही थी। वो बेसाख्ता मुस्कुराया, सर झटक के बोला, नहीं देखी, मुद्दत हुई आईना किसी और की शक्ल दिखाता है मुझे। अब जितने भी अल्फाज बोल ले मूसा खान बंगिश, मैं ये कभी नहीं भूलने वाली कि तूने मुझे अपनी ज़िंदगी का गुनाह कहा था और तूने मुझे तीन धक्के दिए थे जन्नत फातिमा चौधरी। अल्फाज इतना जलील नहीं कर सकते। दोनों ने खामोशी से अल्फाज ढूंढे। मुझे लगा अब तू कभी नहीं आएगा इधर, और मुझे लगा तेरी ज़बान से ज़्यादा कड़वा तेरा दिल हो गया मेरी तरफ से। तू सच में मेरे भाइयों को मारेगा मूसा? और नहीं, वो बस ऐवें कह दिया था, वरना तू जिस दिन पहली बार तुझसे मिला था उसी दिन सोच लिया था कि ये दुश्मनी बढ़ाऊंगा नहीं, हो सके तो कम ही करूंगा। तू बस ये बता कि मूसा को फिर कभी ऐसी सज़ा तो नहीं देगी ना? बाकी जो सोच कर आया था सब भूल गया, हालांकि तीन तीन बार एक लाइन दोहराई थी कल रात। जन्नत की हंसी ने फिजा में मौजूद धुंध की रथ पर सवार होकर पूरे रामपुर को इस बात की रजामंदी पहुंचा दी कि अब मर के भी ये सितम खुद पर नहीं करेगी। हवाएं अपने साथ खुशियां लिए घूमती, आते जाते उस पर लुटाती, उसकी खिलखिलाहटें रुए ज़मीन पर उम्मीद बढ़ा देती। कोई अंधा भी होता तो उनकी मोहब्बत देख लेता, कोई बहरा भी होता तो उनकी मोहब्बत सुन लेता। फिर भी जन्नत अगर उंगलियों पर गिनती तो मालूम होता कि मूसा ने कभी सीधे लफ्ज़ों में मोहब्बत तोहफ़ा न की थी, और ख़ुद वो अल्फाज के हेर फेर से भी दूर भागती। फिर भी उन दोनों के दरमियान मोहब्बत ठाठे मारती थी।